हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब। स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। जब सुबह कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे तो ये Tasty और हेल्दी नाश्ता बना सकते हैं। जो बच्चे पालक पसंद नहीं करते हैं, आप इस तरह से बना कर देंगे तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने किससे बनाया। तो रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी चना दाल को भिगो दिया था तीन से चार घंटे। तो देखिए ये बिल्कुल आसानी से टूट रहा है। यहाँ पे हमने एक ग्राइंडर जार में दाल को डाल दिया है। अब इसमें हमने दो हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को डाला है। लहसुन अगर आप नहीं खाते तो इसे ना डालें। थोड़ा सा पानी डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरह से। तो ये बिल्कुल बारीक पीसना चाहिए, बस इस तरह से हमें पीसना है। यहाँ पे हमने पालक ली है। पालक को हमने अच्छे से तीन से चार बार अच्छे से धो लिया था। पालक में मिट्टी ज़्यादा होती है और इसे हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे इस तरह से। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो देखिए इस तरह से हमने पालक बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर ली है। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। थोड़ा सा नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे इसका पानी रिलीज़ हो जाए। यहाँ पे हमने सब्जियाँ ली हैं। तो यहाँ पे हमने एक टमाटर, शिमला मिर्च, गाजर को इस तरह से काट लिया है और एक प्याज लिया है। तो यहाँ पे हमने चॉपर लिया है, इससे आसानी से काम हो जाता है और जल्दी भी हो जाता है। तो आप चाहें तो आप काट के भी डाल सकते हो। तो इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए ये हो गया है कितने कम समय में। देखिए इतनी सारी सब्जियाँ कट गई हैं। देखिए ऐसे ही हमको चाहिए था। तो इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे पालक में। और यहाँ पे एक कटोरी हमने रवा लिया है। तो यहाँ पे हमने कॉर्न को उबाल लिया, इसमें हल्दी और चीनी डालकर इसको भी डाल देंगे। पहले हम ऐसे ही मिक्स कर लेंगे, इससे पता चल जाएगा हमें इसमें कितना पानी डालना है, क्योंकि पालक ने भी पानी रिलीज़ किया है। कितना शानदार लग रहा है देखने में, कलरफुल। इसमें हमने जो दाल को पीस के रखा था ना, उसको डाल देंगे पहले। हाथ से अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। उसी जार में हमने थोड़ा सा पानी डाल के लिया है, इसे भी डाल देंगे।
और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी। तो देखिए बैटर इस तरह से रखना है। अगर आपके पास आधा कटोरी दही है तो वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने काली मिर्च ली है, इस तरह से क्रश करके डाल दिया है और चिली फ्लेक्स लिया है। आधा टीस्पून हमने ये चाट मसाला लिया है और दो पिंच हल्दी ली है कलर के लिए, इससे अच्छा लगेगा देखने में। और आधा टीस्पून हमने धनिया लिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है। दस मिनट हमने इसे रेस्ट करने के लिए रख दिया था। तो देखिए सूजी ने पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें हम टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। तो बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे, बस दो चम्मच, और इसे हम मिक्स कर देंगे। तो देखिए इस तरह से रखना है बैटर को। यहाँ पे हमने एक पैन लिया, इसमें थोड़ा सा हमने घी डाल दिया, एक चौथाई टीस्पून। आप इसकी जगह ऑयल भी ले सकते हो। तो इसमें हम बैटर को इस तरह से रख देंगे। ज़्यादा मोटा लेयर नहीं करना है, अच्छे से बस इस तरह से फैला देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फैला दिया है। तो इसे ढक कर हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने दो मिनट इसे पका लिया है। देखिए ऊपर से ये सूख गया अच्छे से। उस पर थोड़ा सा हम घी और डाल देंगे और इस तरह से किनारों को कर लेंगे। ये आसानी से हो जाता है। और इसे हम पलट देंगे। नीचे से भी अच्छे से हम इसे पका लेंगे। तो देखिए ये हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हमने और भी नाश्ता बना लिया है। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। एक हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। ये शानदार नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है और इतने कम समय में। Thanks for watching, take care, bye.